लुट्टेश दोस्तों मैं डॉक्टेश जालीन वस्टेक वार फिर अपने यूट्यूब चैनल वेट फॉर पेट में आप सभी का स्वाइबत करते हूं दोस्तों आज हम बात करेंगे पैपिलोमा इंडॉक्स मतलब डॉक्स में पैपिलोमा क्या होता है पैपिलोमा एक तरह क पैर, इंटर्डीज टरी स्पेस, बोडी में कहीं भी हो सकता है, यह एक तरह का ट्यूमर होता है, जो ट्यूमर देखने में ऐसा लगता है, जैसे कॉली फ्लावर, मतलब की जैसे फूल गो भी होती है, उस तरह की शेप के छोटे-छोटे वो ट्यूमर होते हैं, हुमन्स में य एक वाइरल डिजीज है, जो डॉक्स में जब कभी इम्मुनिटी बॉडी की कम हो जाती है, तो उस कंडिशन में पैपिलोमा हो सकता है, इस पैपिलोमा वाइरस की वज़ए से दूसरे डॉक को भी इंफेक्शन हो सकता है, जैसे माल लिजे एक डॉक के जो उसके बैड है, उसका जो सोनी की जंगे है, या फिर उसके टॉइज हैं, उसके जो खाने पीने के यूटेंसिल से हैं, अगर दूसरा डॉक किसी इंफेक्टेड डॉक के कॉंटेक्ट में आता है, तो उसको भी पैपिलोमा होने के चांसे हो जाते हैं, कैनाइन पैपिलोमा वाइरस 1, ऐसे बहुत सारे स्ट्रेइन इस कैनाइन पैपिलोमेटोसिस के वो हो सकते हैं, एक बार अगर किसी स्ट्रेइन से किसी डॉक को इंफेक्टेड होता है, और वो से रिकवर कर जाता है, तो इसका मदब यह नहीं है कि इसको दूसरा इस्ट्रे और गोग की स्किन वहां से कहीं से इंजरी हो रखी हो या कटी-फटी हो, तभी जहें डॉक को इस वाइरस से इंफेक्शन हो सकता है, इंटेक्ट स्किन के थूँ यह वाइरस बाडी के अंदर नहीं जा सकता, और एक खास बात यह कि जो वाइरस है, यह हुमन को पैपिलोमा नहीं करता है, तो बहुत जादा घबराने की बात नहीं होती है कि अगर किसी डॉग में पैपिलोमा बने हुए हैं और आप उसको टच कर रहा हैं, तो वो हुमन में पैपिलोमेटोसिस वो नहीं करेंगे, आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, एक डॉग है और इसके लि इसकी सर्जरी कर सकते हैं, हम नॉर्मली सर्जरी करके हटा सकते हैं, या फिर इसका कौडराइजेशन कर सकते हैं, या फिर क्रायो सर्जरी करके इसको हटाया जा सकता है एक बार किसी डॉग में अगर पैपिलोमा वाइरस का इंफेक्शन हो जाता है तो पूरी तरह से टूमर को बनने में कम से कम एक से दो महीने लग आता है मतलब कि जो इसका इंक्यूबेशन पीरियड है वो लगबग एक से दो महीने का होता है और धीरे-धीरे पैपिलोमा वो पहले चोटे साइस का होता और धीरे-धीरे फिर बड़ा बन्ता चला है कई वार इसकी जो लोकेशन है उस पर डिपन करता है कि अनिमल को दिक्कत होंगी नहीं होंगी अगर वो lips में है या फिर कहीं जॉस में बन जाते हैं या फिर जो dums हैं उनमें बन जाते हैं या जो eyebrows हैं या बन जाते हैं तो ऐसी condition में dog को काफी दिक्कट होती है dog को itching feel होती है और जब इसको scratch करता है तो वहां से bleeding होने के chances काफी आइधे होए तो ऐसे में खासतोर से सर्दियों में तो ऐसी दिक्कत नहीं आती है लेकिन बरसात और गर्मियों में वहाँ पर मेगटून होने के चांसे बढ़ जाते हैं तो यह एक कॉमन फीचर देखी गई है कि अगर बैपिलोमा को कोई डॉक इचिंग होती है तो उसको इरोड करता है तो वहाँ पर ब्लीडिंग होती है और फ्लाइज आके अपना वहाँ पर एक डेती है और उसके बाद मेगटून डेवलब हो जाता है तो एक नई समस्य के लिए वह जरूरी है इसके लिए बहुत सारी तरीके हैं हम अगली वीडियो में इस पर बात करेंगे कि किस तरीके से हम बैपिलोमेटोसिस को ग्रीट कर सकते हैं